गाल होएगी प्रॉबली दस बारा साल पहलों दी मैं नक्का मोड़न गया ते दिन दी बत्ती सी चोन्यादा टाइम सी तो चोन्यादा टाइम दे विच प्रहमेस है हुंदा के बत्ती नू तुसी बिल्कुल भी वेस नहीं कर सकते जिन्ना भी पानी चार केंटे या पान जी के देखी मैं कार नो फराल तो कार जांदेदे में सोच रहा है कि आज बापू दू गाना पैन गया एक ते पानी वेस्ट कीता साप वी जो तेरा वर्स्ट नाइड मेर है ओ भी तुन देख्या चलो बापू ने ते कुछ नहीं किया बड़ चाचे हुना मेरा बड़ा मजागड कि तेरे हाथ कई सी तो कई उधी सिरी क्यों नहीं लाई तो बाद हफ्ता दो हफ्ता मैं मोटरत नहीं वड़ा कोई डार बैठा होया सी कि किते साप उथे हिना बीठा होगा चलो स्टोरी नंबर एक स्टोरी नंबर दो इथे मैं अपने आपने बड़ा फॉर्चनेट मानना क कंपनी ने में फ्लेक्सिबिलिटी दिती होई कि किसे भी टाइम तू अपना कम शुरू कर सकते मैं एक मॉर्णिंग पर से ना स्वेरे टुना मनों बड़ा प्रसान दे ते मैं छेग वज़े अपना कम शुरू करता ते काम बते जान देया ही पहला मेरा टास्क एक मीटिंग करना सारे नाल जिंग मैं कि दाःगा काम होना ते क्या काम करना ते ओफसीजन है स्टैम मेरी टीम चाशे जाने होंगे ते ज़दों कामदा सीजन होवे लगबगा के ती जाने मेरी टीम हुंदेनों देने ता सारे नू lovely वेरे दिसना की की करना तो मैं कहाँ सकता कि मेरा पब्लिक स्पीकिंग स्किल अई ना माड़ा नहीं चलो ए ते सी मेरे डेली टास्क एक हफते दे वेच वड़ी मीटिंग हों दी है जिदे वेच हेल्थ और सेफ्टी बरे दस्या जान दा है वेच दूज़े डेपार्टमेंट आके भी पाटिस्पेट करते ने फिर एक मेन किक ओफ मीटिंग हों दी है सलाना मीटिंग कंपनी जिदे वेच दस्या जान दा है कि पिछले साल की होया अगले साल की होएगा ते इस वार मिन्नू भी मौका मिल्या ओ मीटिंग दे वेच स्पीच देन दा मिन्नू 15 मिन्ट मिले ओ दे वेच अस्ट्रेलिया दी टीम ने भी होना सी क्राइस चर्च इथे न्यूजिलेंड दा शायर उत्थों दी ब्रांच दी टीम ने भी होना सी ते मेरी स्पीच सी अपने डबार्टमन बारे कोई वदिया गल दसनी कॉंफिडेंस फिर मैं कवा मेरा इनना आप माड़ा नहीं क्योंकि मैं यूट्यूब चैनल वी रान करना ते चार या पांच दे आर लोग मिन्नू सुनते ने मैं का चलो कोई नी स्पीच यह दे रांगे ओके जिद्धा इद्धा टायम को लंदा गया मैं सुविदा गया अस्रेलिया टीम भी आ रही है क्राश्चर दी टीम भी आ रही है और टेंशन होली होली स्लोली वाद्दी गई फिर हाफता ग रहा गया जदो देन वास्ते मिन्नों सुपने उने स्पीच मेरी कोशिस सी मैं पांच मिन्ट इच फिनिश करां पांच मिन्ट इच फिनिश की ती वी मेरी कोशिश है रही है कि कदों में जा गया अपनी सीड़ते बिठा चलो ओ देन नंग आ ते उत्तों बाद एक हफता मेरा बड़ा खराब किया कि यार बहुत वधिया उपरचूनिटी सी तेरे को बट तु कुस जादा ही नर्वस हो ग पांग देखिया यह बहुत कदी-कदी मोटीवेट कर देना ता नो जा पांपां पराणे समेच जाहिए लागबग दो लाग साल पहलों जटों आपने को इतना था कोई वी टूल नहीं सी जो दूझे जंगली जानवरां को सी ठीक है ना आपने को इतना तिखे ना होने या आपना कभीलियां देविच रहना ते एंग्जाइटी चिंता डार होना इनने बहुत जादा हेल्प की थी अपनी सर्वाइवल देविच ताईयों दो लाग साल बाद भी आपना ग्रोवी कार रहे हैं ड्वेल्प भी कार रहे हैं उस टाइम देविच पुराने टाइम जे तो हाड़े अंदर चिंता नहीं सी यह स्ट्रेस नहीं सी गुफा तो बार जानने आहीं तो आनू मौद दा सामना करना बहिंदा सी एसली गुफा तो बार उंदे आहीं तो हानू अलग-अलग स्नेरियों अपने दमाज रखने बहिंदे सी के होन जंगली जानवर दा अपना स्ट्रेस वाला होन आज दी लाइफ दे वेच अइने थ्रेट नहीं आपनू पदा किसे जंगली जानवर ने आपनू अटेक नहीं करना बट उडार वाला उस्ट्रेस वाला टूल आज भी आपने वेच अवेलेबल है बट उन्नू कड़न वास दे आपने को कोई रि देखो जो तो हनू बाड़ी आंकमफड़ेबल करती तो ही स्ट्रेस फुल हो जानदे ओ तुसी कोई पॉलिटिकल आइडियोजी राख दे ओ तो हाडि देनाल कोई अग्री ना करे तो हाड़ा स्ट्रेस लेवल निकिया निकिया चीजाने अपना स्ट्रेस ट्रिगर किसे तर याना दास जाने पहलों कुर्स्तियां दे बैठे हों ते एकदम आपने आल देखन त्यापने बड़े अनकंफरेबल हो जाने हैं त्यापना लब दे आकोई मैं जल्दी इल्दी सीट लब मादे उथे बैठा एक नॉर्मल चीज है पबलिक स्पीकिंग देवेच कदी-कदी प होना बड़ा इंपॉर्डंडर्ण सी यान तोसी BIG से Goodbye सिब्सेंगों तो मिल्दी कभील निकले मतलब सी सिद्दा मौथ को कि दिब्स जवेच तो बैर रटे।सं बड़ील काट हों दी कि घृटिया थाट ते हो जो फीचर आज भी आपने चे वेलेबल यह हमेशा आपने आपने आपनों दूज ज्यानिंग कॉशिश कर देयां कि जे इन विप्रेश करने कर पाए शायद सांट नूं कभील वीच्छों बाहर बार करता जाएगा पावें कभीलिए वेच आपने र स्टोरी ना पेंड़ एक मुंड़ा सी ओनना मेरी ना बड़ी लगनी पेंड़ी में डीर जदों सामानों बहिंदी है ते सारें दी कोशिश हुन दी है कि बंदा फणी होवे मतलो हरे एक नूं इंप्रेस करन दी कोशिश आपा करी दी है पेंड़ दे मुंड़े ना लगनी दे क्योंकि पेंड़ दे अंदर सी गिसे होरी मंदों साथी लड़ाईचि नहीं परना क्योंकि सारे जाने सारे दोस वाग के next time जो दो लड़ाई होएगी मैं कितना उन्हों फड़ाँगा किते वार कराँगा ते किना damage मैं कर सकता दो तीन महीने मैं एही overthink करता रहा ते scenario नो play करता रहा ते नक में नवाद ना मेरे नो थोड़ी जी अगल जी आई कि यार कोई productive कामते मैं बिलकुल नहीं कर रहा कोई होर चीज वारे मैं सोच नहीं पा रहा ते फिर मैं उन्हों जाके बलाया एक दे ते उन्हें भी ये situation नो बड़ी वधिया तरीके ना handle कीता ते उन्हें किया कि हाँ यार सही है अपाँ ए negative energy नाल या overthink कारके situation नो की होएगा या कितना होना चाहिदा सी आपना जो precious time है ओ विस कार रहे है ते इन्हों मैं कितना है कितना है फिर connect करांगा अपनी tribal mentality दे नाल साधा main point या objective नहीं सी एक दूजे नों damage करना या hurt करना साधा main objective सी paint दी जो hierarchy level है ओ दे वेच उपर कितना है या number किते जादा बढ़ना ते group दे वेच अगर कोई loser बंदा भी है ना जो बंदा कल्ले काम नहीं कर सकदा group दे वेच आखे पीड दे वेच आखे दूजे नों impress करन दे चकर दे चाखे ओ बंदा कोश भी करेगा कल्ला बंदा कोई गंदी हरकत नहीं करेगा पर दंगियां दे टाइम ओ ही बंदा दूजे गुरूप दे मेंबरा नों impress कर नवास दे कोच भी करेगा ओनलाइन दे वेच आखे नों कोई disagree करे या agree करे ओ बंदे नों defend कर नवास दे बहुत लोग ठले आगे support कर दे कि हाँ मैं बत्ते ना बिलकुल आगरी है जो बंदा अभी बहुत ज़्यादा loser है ना ओदे वेच tribal mentality ओनी ही ज़्यादा होएगी ओके होन सिट्टा ए अभी सोड़दा की निगलदा मैं मानना के stress डार एक बहुत वधिया चीज है अगर तुसी stressed हो या चिंता विच हो एदा मतलब है कि तुसी जो काम करन जा रहे हो या जो काम करन दे विच चिंतित हो तुसी ओ काम दी बहुत ज़ादा केर कारते हो तुसी चुम दे हो कि ओ चीज परफेक्ट हो वे या डार या चिंता या स्ट्रेस तो हाँ नो कितना किते मोटिवेट भी करेगा to do things better बट कोछ लोग हमेशा चिंता दे विच ही रह रहे ने या डार दे विच ही रहे रहे ने सारा देन ओवर्थिंक कर करके सोच के situation नो अगर situation बहुत छोटी है वाँ ज़ादा वड़ागर लेने है वो चीज मैं बहुत ज़ादी माणी मानना ज़दों आधी मानन बारों लड़के होंदा सी अपनी केव दे विच तो बिलको रिलेक्स होंदा सी तो दमाग दे विच सनेरियो चालदा सी कि आज मैं आशकार कीता या आज जंगली जनवन न लड़ेया उन्हों दमाग देवेच चला गे रीलनू ते पोल जानदा से क्योंकि next time एक होर challenge कोई ना कोई होर challenge दो सामने प्यासी पर आज जा अपनी life इनी ज़्यादा easy है कि एक वारी कोई माड़ी चीज अपने ना हुंदी है next challenge आपनों पता नहीं कदों आएगा इसलिए आपा पुराणी चीज सोच के सोच सोच के उन्हों बहुत ज़्यादा वट डागार लेने अपने दमाग देवेच ते जिदना आदी मानव कोल आपनी केव सी relax कर नवास दे आपने को आज आपनी केव या गुफा अवेलिबल नहीं कर नुँ अपना गुफा कह सकते हैं बट की कार देवेच आपने को फोन ने या टीवी ने आपना बार दिखावर देख सकते हैं तो जिद्धे आगे आपननों रिलाक्स होना चाईदा है ओदे वेच आपना होर ज़दा पड़के जाने हैं वीडियोज देखे या सोशल मीडिया वेच जागे तो इसलिए पहला टास्क अगर तुह हमेशा टेंशन वेच रहिंदे हो तो आपनी एक गुफा अपनों नहीं पाएगी गुफा दा मतलब है कि तो हानू आपने आपने पहली गालते ज़ाय चैलन्ज करना पाएगा अगर तुसी वर्काउट नहीं कारते है अगर तुसी जम नहीं जाने कर दे एक्सराइज करते है तो हानू किसे ना किसे तरह अपने मसल नो stimulate करना पढ़ेगा या अपने बोडी नो challenge करना पढ़ेगा फिर दूजी चीज कोई ना कोई इतना दी activity लेनी चाहिए जो तो हाटे brain नो stimulate करे तो हाटे brain नो challenge करे मेरे वास्ते challenge है मेरा podcast दमागी तो अरते में नो challenge रखता है तो इसलिए काफी time में इत्थे spend करता में को free time नहीं free time मतलब तुसी comfortable हो जिनने comfortable हो ओनना तो हाटे ली माडा सोचना उधी probability बहुत ज़्यादा वज्यन दी है ते workout लेके मैं अपनी body नो challenge करना ते इसलिए ओधे विच काफी ज़्यादा time spend करना ते फिर मैं कवा हरे एक बंदे नो अपनी गुफा पनोनी पहेगी जिदे विच ओपने आपनो challenge करें या relaxed feel करें फिर अगर तुसी किसे चीज़ी तो डर दे वी हो उतनो पजन्दी बजाए कोशिश करो कि आपने आपनो ज़्यादा expose करो होन जेडी situation दे विच मैं ऐसी कि मैं speech दे दुरान बिल्कुल freeze हो गया मैं action होदा की लिया कि अगले साल फेल वी होँआ बट हर एक मीटिंग दे विच मैं कितने किते थोड़ा थोड़ा बैटर होंदा जावाँगा ते next year जिदो ओही मीटिंग किक ओफ मीटिंग फेर आई I'm pretty sure कि last time नालो मैं बहुत ज़ादा बैटर होँआगा एसी आईदार सोड़ आई हो सारे नुवदिया लग्या होएगा लाइक शेर ते सब्सक्राइब अपां होर गल्ला बता कर देना आँगे हुण मिल दें अपां अगले पसोट मैं तो अड़ अपना का कबली ना मेरा कगिंदी पसेंगा सास्या काव